ये 23 मई को मनाया गया। विश्व कछुआ दिवस बोलते हैं इसे। इसका थीम था turtles rock. International day to end obstetric fistula 23 मई को मनाया गया। इसका थीम था women's rights are human rights and fistula now. International missing children's day 25 मई को मनाया गया। मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे 28 मई को मनाया गया। ये काफ़ी बार आता है एग्जाम में, मेंस्ट्रुअल हाइजीन डे। इसका थीम था action and investment in menstrual hygiene and health. Amnesty International day 28 मई को मनाया गया। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संस्था है जिसका हेडक्वार्टर लंदन में है। इंटरनेशनल एवरेस्ट डे 29 मई को मनाया गया। पहले व्यक्ति जो एवरेस्ट पर गए थे वो थे सर एडमंड हिलरी, जो न्यूजीलैंड के थे। अब देखते हैं इंपॉर्टेंट ओबिचुअरीज। राजकुमार केसवानी ये पत्रकार थे और भोपाल गैस ट्रेजेडी जब हुई थी तो इन्होंने आगाह किया था सरकार को कई बार अनियमितताओं के बारे में, लेकिन इनकी बात सुनी नहीं गई थी। Doctor Shri Kumar Banerjee atomic energy commission के चेयरमैन थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। युआन लॉन्ग पिंग, युआन लॉन्ग पिंग जो हैं ये चाइना के व्यक्ति थे, इन्हें फादर ऑफ हाइब्रिड राइस बोलते थे, इनकी डेथ हो गई। ओपी भारद्वाज की डेथ हो गई। ये भारत के सबसे शुरू वाले जो कोचेस थे ओपी भारद्वाज, उनमें से एक थे। और जब द्रोणाचार्य पुरस्कार स्टार्ट किया गया था तो, तो सबसे शुरू में जब मिला था, ठीक है, तो तीन लोगों को मिला था, उनमें से ये थे। और ये बॉक्सिंग के कोच थे, ठीक है, बॉक्सिंग के कोच थे। फिर एरिक कार्ले की डेथ हो गई, जिन्होंने बच्चों के लिए बहुत सारी किताबें लिखी। कर्नल पंजाब सिंह 1971 की पाकिस्तान के साथ लड़ाई में बैटल ऑफ पुंछ जितवाने में इनका बहुत बड़ा हाथ था। कर्नल पंजाब सिंह की डेथ हो गई। चलिए अब हम शुरू करते हैं एमसीक्यूज, बहुविकल्पीय प्रश्न एमसीक्यूज। कौन सा मंत्रालय है, कौन सा मंत्रालय है जिसने एक वेबिनार श्रृंखला शुरू करी है? वेबिनार क्या होता है? जैसे आप स्काइप पे या जूम पे वेबिनार देखते हो, जिसमें जैसे टीवी चलता है उसी तरह से एक वेबिनार होता है, उसमें इंफॉर्मेशन दी जाती है किसी चीज़ के बारे में। तो पांच वेबिनार का आयोजन किया, be with yoga be at home, yoga के साथ रहो घर पे रहो। तो इसको आयोजित किया था हमारे आयुष मंत्रालय ने। हमारे आयुष मंत्री हैं किरण रिजिजू और इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी है अरुणाचल वेस्ट। और आयुष मंत्रालय ने एक दवाई भी बनाई है जिसका नाम है आयुष 64। कौन सा बैंक है जिसने दो डिजिटल बैंकिंग समाधान शुरू करे हैं? एक का नाम रखा है स्मार्ट सर्व और दूसरे का नाम है इंटेलिसाइन, अपने कॉर्पोरेट ग्राहकों के लिए, कॉर्पोरेट कस्टमर्स के लिए। स्मार्ट सर्व और इंटेलिसाइन को स्टार्ट करा है एचएसबीसी इंडिया ने। HSBC India, Hong Kong and Shanghai banking corporation, जिसका हेडक्वार्टर लंदन में है।
अभी अभी टेम्पल्टन प्राइज किसे दिया गया? टेम्पल्टन पुरस्कार दिया गया जेन गुडाल को। जेन गुडाल ने चिंपैंजीज के ऊपर काफ़ी रिसर्च करा है। 87 इयर्स की हैं ये, ठीक है? और इन्होंने तंजानिया के अंदर, अफ्रीका का देश है तंजानिया, वहाँ पे चिंपैंजीज के ऊपर काफ़ी रिसर्च किया था। तो इनको प्राणी संरक्षण के लिए environmental and wild life conservation के लिए टेम्पल्टन प्राइज दिया गया है। LHAASO large high altitude air shower observatory LHAASO ये कौन से देश की वैधशाला है ऑब्जर्वेटरी है? इसने जो हमारी मिल्की वे आकाशगंगा है, उससे जो गामा रेज निकलती हैं, गामा किरणें, उनका पता चला है। तो याद रखिए, लासो ऑब्जर्वेटरी ये चाइना की है। तो आंसर है चाइना। चाइना की स्पेस एजेंसी को बोलते हैं सीएनएसए। अभी अभी एफआईएच यानी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ, जिसके चेयरमैन हैं नरेंद्र बत्रा तो एफआईएच एथलीट्स कमेटी का मेंबर कौन बना है? ये दोबारा बन गए हैं, पहले भी थे, री-इलेक्ट हो गए हैं। इनका नाम है पी आर श्रीजेश और ये भारतीय हॉकी टीम के गोलकीपर हैं। भारत में चीता लाया गया, अभी चीता लाया जाएगा नवंबर में, नवंबर 2021 में। तो ये मध्य प्रदेश के कौन से नेशनल पार्क में लाया जाएगा? याद रखिए, चीता भारत में आखिरी बार उन्नीस में देखा गया था। आखिरी चीता मतलब जो देखा गया था उन्नीस में देखा गया था छत्तीसगढ़ में, और उन्नीस सौ बावन में चीते को एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त घोषित कर दिया था। उन्नीस सौ बावन में डिक्लेयर्ड कर दिया था एक्सटिंक्ट। अब लाया जा रहा है साउथ अफ्रीका से और ये लाया जाएगा कूनो नेशनल पार्क में। कूनो नेशनल पार्क कहाँ है? कूनो नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में है। कौन सा राज्य है जिसने संजीवनी परियोजना शुरू करी है? संजीवनी परियोजना जिससे आप, आपको घर पे चिकित्सा सुविधा दी जा सके, क्विक मेडिकेयर एक्सेस आपको मिल सके घर पे ही, ये हरियाणा की सरकार ने शुरू करी। आंसर है हरियाणा। अभी अभी भारतीय जैव विविधता पुरस्कार यानी इंडियन बायोडायवर्सिटी अवार्ड किसे मिला है? अगेन ये इन्हें मिला है वन्य जीव संरक्षण के लिए, पालतू प्रजातियों के संरक्षण। और ये पालतू प्रजातियाँ मतलब वन्य जीव की नहीं है, ये बेसिकली ट्यूबर की हैं, जो जैसे शकरकंदी या आलू इस तरह के जो सब्जियाँ होती हैं उनके लिए, तो उसके लिए मिला है, उनको बचाने के लिए मिला है। तो ये मिला है अभी अभी शाजी एनएम को। इन्हें केरला का ट्यूबर मैन बोलते हैं, T U B E R, tuber man of Kerala इन्हें कहा जाता है। 2020-21 का ला लीगा का खिताब किसने जीता? ला लीगा हम बोलते हैं स्पेनिश फुटबॉल को, तो स्पेन के चैंपियन कौन बने? तो ये क्लब है एथलेटिको मैड्रिड। एथलेटिको मैड्रिड। अगर आपसे पूछें इंग्लिश प्रीमियर लीग किसने जीती, यानी इंग्लैंड का चैंपियन कौन बना, तो आपका आंसर हो जाएगा मैनचेस्टर सिटी।
अगर आपसे पूछें यूएफा यूरोपा लीग किसने जीता तो आपका आंसर हो जाएगा विलारियाल। और अगर आपसे पूछें यूएफा चैंपियंस लीग किसने जीता पुरुषों का तो आंसर है चेल्सी। और चैंपियंस लीग महिलाओं का किसने जीता तो आंसर है बार्सिलोना। ठीक है, तो आपको ये सब चीजें याद रखनी है। कौन से भारत के राज्य ने मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस शुरू करा? मिशन ऑक्सीजन सेल्फ रिलायंस, जिससे ऑक्सीजन में आत्मनिर्भरता हासिल की जा सके, तो ये अभी अभी महाराष्ट्र की सरकार ने शुरू करा। आंसर है महाराष्ट्र। इनका टारगेट ये है कि 3000 एमटी ऑक्सीजन हर रोज उत्पादन उसका महाराष्ट्र में होना चाहिए, 3000 MT। Reserve Bank innovation hub, Reserve Bank का जो नवाचार हब है उसका सीईओ कौन बना है? तो इसके सीईओ बने हैं Rajesh Bansal. Rajesh Bansal. Badminton world federation council का मेंबर कौन सा इंडियन बना है? बीडब्ल्यूएफ जो ऑफिशियल बैडमिंटन बॉडी है, बैडमिंटन विश्व महासंघ, जिसका हेडक्वार्टर मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में है, तो ये बने हैं हेमंता बिस्वा शर्मा। हेमंता बिस्वा शर्मा। और हेमंता बिस्वा शर्मा जो हैं ये बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया यानी भारतीय बैडमिंटन महासंघ के प्रेसिडेंट भी हैं, ठीक है, और ये असम के मुख्यमंत्री भी हैं। भारत के कौन से राज्य ने अंकुर योजना शुरू करी है? इसमें वो लोग जो पौधारोपण करेंगे, पौधे लगाएँगे, उन्हें पुरस्कृत किया जाएगा, उन्हें प्राइज दिया जाएगा। तो ये शुरू करी है अंकुर योजना अभी अभी मध्य प्रदेश की सरकार ने। इन्होंने एक मोबाइल ऐप भी लॉन्च करा हुआ है जिसका नाम है वायुदूत। वायुदूत। छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के छत्तीसगढ़ उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश यानी चीफ जस्टिस कौन बने? इनका नाम है प्रशांत कुमार मिश्रा और छत्तीसगढ़ का हाई कोर्ट बिलासपुर में है, रायपुर में नहीं है, रायपुर राजधानी है, बिलासपुर हाई कोर्ट, ठीक है। और छत्तीसगढ़ जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं भूपेश बघेल। अभी अभी ये किताब लिखी गई है शिव संग, ये किसने लिखी लिखा है? India and Asian geopolitics, Bharat और एशियाई जियोपॉलिटिक्स, इसको लिखा है शिवशंकर मेनन ने। ये हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर भी रहे हैं। भारत में जो एफडीआई आया, एफडीआई इक्विटी, रीइन्वेस्टेड अर्निंग और कैपिटल सब में मिला के कितनी वृद्धि देखी गई? तो याद रखिए इसमें वृद्धि देखी गई 10 परसेंट, लेकिन अगर सिर्फ एफडीआई की पूछें तो उसमें 19 परसेंट, ठीक है। एफडीआई कितना आया इंडिया में? 59.64 बिलियन, उनसठ दशमलव छह चार अरब डॉलर, उसमें 19 परसेंट की वृद्धि देखी गई। लेकिन अगर आप एफडीआई में इक्विटी, रीइन्वेस्टेड अर्निंग और कैपिटल भी जोड़ दो तो उसके अंदर वृद्धि 10 परसेंट की थी। तो एग्जाम में मेरे ख्याल से एफडीआई आएगा तो आप 19 परसेंट याद रखिए बजाय 10 परसेंट के। सीबीआई का नया डायरेक्टर कौन बना है? CBI, central bureau of investigation, केंद्रीय जाँच ब्यूरो। तो इसके जो सीबीआई के डायरेक्टर बने हैं नए, वो हैं सुबोध कुमार जायसवाल, जो सीआईएसएफ के डायरेक्टर थे, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के डायरेक्टर थे।
पिछले सवाल में आपको दो तीन चीजें और बता देता हूं एफडीआई वाले में। एक ये पूछ सकते हैं कि भारत के कौन से राज्य में एफडीआई सबसे ज्यादा आया? गुजरात में सबसे ज्यादा आया 37 परसेंट, सैंतीस परसेंट। किस देश से एफडीआई सबसे ज्यादा आया? सिंगापुर से सबसे ज्यादा आया 29 परसेंट। पहले नंबर पे सिंगापुर, दूसरे नंबर पे अमेरिका। और तीसरा सवाल ये पूछ सकते हैं कौन से सेक्टर में एफडीआई सबसे ज्यादा आया, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश सबसे ज्यादा आया? तो वो आया कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में, computer software and hardware sector, चवालीस परसेंट इसमें आया। ठीक है, दूसरे नंबर पे रहा निर्माण क्षेत्र, कंस्ट्रक्शन इंफ्रास्ट्रक्चर, जिसमें आया लगभग तेरह परसेंट। और तीसरे नंबर पे सेवाओं का सेक्टर यानी सर्विसेज सेक्टर, जिसमें आया आठ परसेंट। तो इसमें चार पांच क्वेश्चन जो हैं वो बन सकते हैं। अभी अभी एक फूल होता है, एक पौधा होता है अफ्रीकन वायलेट्स, तो इसकी नई प्रजाति खोजी गई है भारत में। कहाँ पे खोजी गई है, किस राज्य में? तो ये खोजी गई है मिजोरम में। मिजोरम में खोजी गई है। Indian Institute of Science Education and Research यानी आईआईएसईआर भोपाल के वैज्ञानिकों ने इसको खोजा है। और इसका नाम जो रखा है आप देखिए यहाँ पे डिडाइमोकार्पस विक्की फंकेई। तो ये जो विक्की फंकेई है ये विक्की फंक के नाम पे रखा है, जो एक पौधा वैज्ञानिक है, वनस्पति वैज्ञानिक हैं अमेरिका में। ट्राइफेड ने कौन से संगठन के साथ मिलकर वन धन योजना को आकांक्षी जिले जो होते हैं उनमें लागू करने के लिए पहल करी है? वन धन योजना को लागू करेगा ट्राइफेड। तो याद रखिए वन धन योजना को ट्राइफेड नीति आयोग के साथ मिलकर लागू कर रहा है। यहां पे आकांक्षी जिलों का मतलब वो है जनजातीय जिले जिनमें जनजातियों की आबादी ट्राइबल पॉपुलेशन 50 परसेंट से ज्यादा है। आईएफएससीए यानी International Financial Services Centre Authority, Hindi में अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण, इन्होंने किसकी अध्यक्षता में निवेश को बढ़ावा देने के लिए इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज सेंटर में, जो गांधीनगर गुजरात में है जिसका हेडक्वार्टर, वहां पे एक एक्सपर्ट कमेटी बनाई है। तो इस कमेटी के चेयरमैन होंगे नीलेश शाह। नीलेश शाह। कौन से स्टेडियम का नाम बदलकर Balbir Singh senior international hockey stadium रख दिया जाएगा? बलबीर सिंह सीनियर जो थे, इन्होंने तीन ओलंपिक गोल्ड मेडल जीते थे हॉकी में, और 1975 की जो टीम जिसने वर्ल्ड कप जीता था हॉकी टीम, उसके ये मैनेजर भी थे, कोच भी थे। तो ये जो स्टेडियम है ये है मोहाली इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम। अब इसका नाम बलबीर सिंह सीनियर के नाम पे रखा जाएगा। भारत अपना दूतावास खोलेगा, वाणिज्यिक दूतावास यानी कंसुलेट ऑफिस खोलेगा, कंसुलेट जनरल ऑफ इंडिया। ये मालदीव के कौन से शहर में खोलेगा? तो ये है अड्डू, अड्डू सिटी। अड्डू को भारत और मालदीव ने मिलकर पर्यटन जोन के रूप में भी विकसित करा है। और मालदीव के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोले और मालदीव की राजधानी माले है। मालदीव के साथ हम एकुवेरिन युद्ध अभ्यास भी करते हैं।
राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण यानी नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल, इसने मेकेदातु जो बाँध है, मेकेदातु बाँध निर्माण उल्लंघन पर एक पैनल बनाया है। कौन सी, कहाँ पे बन रहा है ये मेकेदातु बाँध? तो मेकेदातु बाँध जो है, याद रखिए, ये कावेरी नदी पे बन रहा है और ये कर्नाटक में बन रहा है। और समस्या ये है कि इस बाँध के बिल्कुल पास कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो जानवरों पे दुष्प्रभाव पड़ सकता है। इसके लिए राष्ट्रीय हरित अधिकरण ने एक, आ, एक पैनल का गठन करा है। और राष्ट्रीय हरित जो अधिकरण है, इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं Ashok Kumar Gupta. Lyon open tennis पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? ल्यों, ल्यों एक जगह है फ्रांस में और ल्यों में इंटरनेशनल पुलिस का हेडक्वार्टर भी है। इसको जीता स्टेफानो सिटसिपास ने। आंसर है स्टेफानो सिटसिपास। और अगर क्वेश्चन आ जाए स्टेफानो सिटसिपास कौन से देश के खिलाड़ी हैं, तो आप कहोगे आंसर है इसका ग्रीस। यूनान, ग्रीस की राजधानी एथेंस है, ग्रीस के खिलाड़ी हैं। अभी अभी स्पेन का प्रिंसेस ऑफ एस्टूरियास पुरस्कार किसे मिला है समाज शास्त्र के लिए? तो ये जो है ये मिला है सामाजिक विज्ञान की श्रेणी में अमर्त्य कुमार सेन को, जो कि मशहूर अर्थशास्त्री हैं और इन, इनको नोबेल प्राइज भी मिल चुका है। पहली, पहले भारतीय कौन बनी, पहली भारतीय कौन बनी जिन्हें इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड, अंतर्राष्ट्रीय नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड का प्रेसिडेंट बनाया गया है? तो याद रखिए इनका नाम है जगजीत पवाड़िया। और जगजीत पवाड़िया जो हैं ये पहली इंडियन हैं और आईएनसीबी का headquarter, international narcotics control board का हेडक्वार्टर वियना में है, जो ऑस्ट्रिया की राजधानी है। किरण रिजिजू जो हैं उन्होंने कौन सा पोर्टल लॉन्च करा है? ये आयुष के जो डॉक्टर हैं उनकी भी मदद करेगा और आम जनता दोनों, दोनों की मदद करेगा। तो इस पोर्टल का नाम रखा है Ayush clinical case repository portal, यानी ऑप्शन सी। और इसका पर्पज ये है, आयुष की जो भी दवाइयां हैं कोविड के लिए, वो जनता के ऊपर, जनता अपना फीडबैक देगी कि उनसे वापस में फायदा हो रहा है कि नहीं। जैसे आयुष 64 है या काबासुरा कुडिनीर, ये जो दवाइयां हैं इनको जनता के ऊपर फायदा हो रहा है, तो वो एक क्लिनिकल केस study वहां पे बन सकेगी। फार्मेजी कंपनी ने कौन सी ऑनलाइन दवाइयों की कंपनी को खरीद लिया है? ऑनलाइन फार्मेसी प्लेटफॉर्म, तो इन्होंने मेड लाइफ को खरीद लिया है, मेड लाइफ को खरीद लिया है। और इससे पहले रिलायंस ने नेटमेड्स को खरीद लिया था, ठीक है ना, रिलायंस को नेटमेड्स ने खरीद लिया था, ये भी आपको ध्यान रखना है। ये सब ऑनलाइन दवाइयों की कंपनी है। कौन सी कंपनी ने school of hope and empowerment, यानी आशा और सशक्तिकरण का स्कूल, यूनेस्को की जो वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुई थी एजुकेशन फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यानी सतत विकास शिक्षा में चाहिए हमें, उसके लिए जो यूनेस्को का विश्व सम्मेलन हुआ था उसमें school of hope and empowerment किसने शुरू करा है? तो ये टाटा कम्युनिकेशन ने शुरू करा है। यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है।
अभी अभी एफआईएच प्रेसिडेंट्स अवार्ड किसे मिला है? यानी अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ प्रेसिडेंट अवार्ड। तो ये मिला है वी के पांडियान को। ये बहुत सीनियर आईएएस अफसर हैं, इन्होंने हॉकी को बहुत पॉपुलर कर दिया है ओडिशा में। और अगला हॉकी का जो वर्ल्ड कप होगा वो भी ओडिशा में होगा। और हॉकी इंडिया के प्रेसिडेंट हैं ज्ञानेंद्र निंगोबाम। और इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन का हेडक्वार्टर है लॉजेन में। कौन से मंत्रालय ने सेहत ओपीडी पोर्टल शुरू करा है? सेहत ओपीडी, याद रखिए ये पोर्टल हमारे रक्षा मंत्रालय ने शुरू करा है। रक्षा मंत्रालय में इसमें जो हमारे आर्मी के जवान हैं वो डॉक्टर से दूर बैठे ही परामर्श ले पाएँगे। Sehat OPD portal, very very important question. Karnataka की सरकार ने कौन सा पोर्टल लॉन्च करा है जिससे सीएसआर पे नजर रखी जा सके, यानी कि कॉरपोरेट सामाजिक दायित्व जो कंपनियों का होता है उनकी गतिविधियों पर पारदर्शिता हो सके। इस पोर्टल का नाम इन्होंने रखा है आकांक्षा। तो आंसर है आकांक्षा पोर्टल। कौन से देश ने एक मोबाइल टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म बनाया है जिसका नाम है यूनाइट अवेयर? यूनाइट अवेयर जो भी इलाके हैं, विभिन्न इलाके, हमारे शांति रक्षक जो होते हैं संयुक्त राष्ट्र के पीस कीपर, उनकी मदद करेगा, उनको इलाके से संबंधित जहां भी वो पोस्टेड हैं सारी जानकारी देगा। तो यूनाइट अवेयर पोर्टल को इंडिया ने बनाया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिया ने बनाया है unite aware portal. Bashar al Assad ये सीरिया के राष्ट्रपति बन गए हैं फिर से, कौन सी बार बने हैं? ये चौथी बार बने हैं। ये सन 2000 से, यानी पिछले 21 साल से ये सीरिया के राष्ट्रपति हैं। और सीरिया की राजधानी है दमास्कस। और गिलर्मो लासो ये इक्वाडोर के राष्ट्रपति बने हैं। गिलर्मो लासो, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। भारत के कौन से राज्य ने स्मार्ट किचन जो योजना है वो शुरू करी है? स्मार्ट किचन योजना केरल की सरकार ने शुरू करी है। तो आंसर है केरल। भारत के कौन से राज्य ने गार्डियन मिनिस्टर, अभिभावक मंत्री जिन्हें कहा जाएगा, ये कंसेप्ट शुरू करा है? गार्डियन मिनिस्टर, तो ये कंसेप्ट शुरू करा है असम की सरकार ने। बेसिकली हर गार्डियन मिनिस्टर के नीचे दो तीन जिले होंगे और इनका काम होगा ये सुनिश्चित करना कि सरकार की जो स्कीम्स हैं उनका फायदा एकदम जमीनी उस पर हो रहा है, ठीक है ना, लागू हो रही है। अभी अभी कौन सी कंपनी ने हॉलीवुड का जो स्टूडियो है एमजीएम, उसे 8.45 अरब डॉलर में खरीद लिया? एमजीएम का अधिग्रहण किया है अभी अभी, याद रखिए अमेजॉन ने। आंसर है अमेजॉन। कौन सा बैंक है जिसने जो इसका डिजिटल वॉलेट आता है पॉकेट्स, उसके ऊपर यूपीआई जोड़ दिया है? तो याद रखिए ये करा है आईसीआईसीआई बैंक ने, आईसीआईसीआई बैंक ने। और एनपीसीआई ने परमिशन दे दी कि पॉकेट्स के अंदर अब यूपीआई को जोड़ा जा सकता है। आईसीआईसीआई बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं संदीप बख्शी।
भारत का सबसे बड़ा स्टैचू जो लेटे हुए बुद्धा का पोस्चर होता है, जिसे रिक्लाइनिंग बुद्धा बोलते हैं, तो ये कहाँ पे बनेगा? ये बोध गया में बनेगा, बोध गया में बनेगा। फाइबर ग्लास का है, 100 फुट का स्टैचू है ये, और इसको कोलकाता के कारीगरों ने बनाया है। तो आंसर है Bodh Gaya. International Annie award ये अक्षय ऊर्जा अनुसंधान के लिए यानी रिन्यूएबल एनर्जी रिसर्च के लिए भारत के किस प्रोफेसर को मिला है? ये मिला है सी एन आर राव को, जिन्हें भारत रत्न भी मिल चुका है। अभी अभी किताब लिखी गई है नेहरू तिब्बत एंड चाइना, इसको किसने लिखा है? बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, इसको अवतार सिंह भसीन ने लिखा है, ए एस भसीन। सो आंसर है ए एस भसीन। अभी अभी डब्ल्यू एच ओ ने कौन से देश में अपनी W H O bio hub सुविधा, बायो हब फैसिलिटी शुरू करी है? तो ये शुरू करिए स्विट्जरलैंड के शहर स्पीएज में। तो आंसर है स्विट्जरलैंड, और शहर का नाम भी याद रखिए S P I E Z, Spiez. Fiame Naomi Mata'afa ये कौन से देश की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है? ये देश है सामोआ। सामोआ एक आइलैंड है, ठीक है। तो सामोआ की पहली महिला प्रधानमंत्री जो हैं वो बनी हैं अभी अभी। और अगर आपसे पूछा जाए कि जो सामोआ है उसकी राजधानी क्या है, तो आंसर है एपिया, एपिया। और ये सामोआ जो है ये प्रशांत महासागर में आता है, पैसिफिक ओशियन में ये देश आता है, ठीक है। ये बेसिकली न्यूजीलैंड के पास है सामोआ। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी अभी भारत के किस राज्य ने M H I M mobile app शुरू करी है होम आइसोलेटेड पेशेंट के लिए, यानी जो आइसोलेशन में है पेशेंट, क्वारंटीन में है उनके लिए। तो इसकी फुल फॉर्म आप स्क्रीन पे पढ़ सकते हैं, Manipur home isolation management application, इसको मणिपुर की सरकार ने शुरू करा है। अभी अभी लूव्र जो म्यूजियम है, दुनिया का सबसे बड़ा म्यूजियम, दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित म्यूजियम, लूव्र म्यूजियम की अध्यक्ष यानी क्यूरेटर पहली बार एक महिला बनी है। इनका क्या नाम है? इनका नाम है लॉरेंस डेस्कार्स। लॉरेंस डेस्कार्स। भारत के वाणिज्यिक सचिव कौन बने हैं? कॉमर्स सेक्रेटरी। कॉमर्स सेक्रेटरी बने हैं B V R Subrahmanyam, B V R Subrahmanyam. और फाइनेंस सेक्रेटरी कौन बने हैं? फाइनेंस सेक्रेटरी बने हैं टी वी सोमनाथन। तो दोनों में कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। कॉमर्स सेक्रेटरी अलग होता है, फाइनेंस सेक्रेटरी अलग होता है। पहली महिला फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर कौन बनी है भारत की? याद रखिए, भारत की पहली women test flight engineer Indian air force में बनी है आश्रिता ओलेटी। आश्रिता ओलेटी, याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कर्नाटक की है ये आश्रिता ओलेटी। अभी अभी एनआईए का डायरेक्टर जनरल कौन बना है? नेशनल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी, तो राष्ट्रीय जांच एजेंसी जो है इसके डायरेक्टर जनरल बने हैं कुलदीप सिंह, जो सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल भी हैं। नॉर्ड लिंक प्रोजेक्ट ये कौन से दो देशों को जोड़ेगा? नॉर्ड लिंक प्रोजेक्ट जोड़ेगा जर्मनी और नॉर्वे, और बेसिकली तार बिछाई जा रही है समुद्र के नीचे, जर्मनी और नॉर्वे को जोड़ेगी। इस तार से बिजली मिलेगी जर्मनी को नॉर्वे के द्वारा।
तो आंसर है जर्मनी और नॉर्वे। अभी अभी एक मकड़ी मिली है, क्रिकेट मकड़ी, इसका नाम जयंती रखा है, ये कौन से राज्य में खोजी गई है? तो ये जो है छत्तीसगढ़ में खोजी गई है और इसका जो नाम है वो प्रोफेसर जयंत विश्वास के नाम पे जयंती रखा है। इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन का नाम बदलकर अब क्या रखा जाएगा? इंडियन ब्रॉडकास्टिंग फाउंडेशन जो भी न्यूज़, जो भी चैनल आते हैं हमारे, चाहे वो न्यूज़ चैनल हो, चाहे वो सोनी या स्टार प्लस, जो भी चैनल है, चैनल के मालिकों का एक ग्रुप है। अब इसका नाम Indian broadcasting and digital foundation होगा। एंड डिजिटल जोड़ दिया गया है क्योंकि अब ओटीटी भी आ गया है, ओवर द टॉप. जिस मतलब फ़र्क क्या होता है, केबल टीवी में इंटरनेट नहीं चाहिए होता, लेकिन ओटीटी प्लेटफॉर्म जो है अमेजॉन प्राइम वगैरह, इन सब पे अगर आप कुछ देखना चाहते हैं तो, आ, तो इंटरनेट चाहिए होता है। तो इसका नाम अब हो गया है Indian broadcasting and digital foundation. अभी अभी प्रतिष्ठित यूएन पदक किसे मिला? संयुक्त राष्ट्र पदक भारतीय शांति सैनिकों को अपने प्राणों की आहुति देने के लिए। तो ये जो हैं इराक में पोस्टेड थे और तीन हैं, और एक है युवराज सिंह, एक है इवान माइकल पिकार्डो और एक है मूलचंद यादव। तो आंसर है ऑल ऑफ द अबव. और यूएन मेडल जो होता है ये बहुत ज़्यादा प्रतिष्ठित होता है, जो पीस कीपर को दिया जाता है, ठीक है, पीस कीपर को दिया जाता है। और इस मेडल को क्या बोलते हैं? डैग हैमरजोल्ड मेडल। मैं स्पेलिंग बता देता हूं, डी ए जी डैग, हैमरजोल्ड की स्पेलिंग थोड़ी कठिन है, मैं बता देता हूं, H A double M A R S K J O L D, Dag Hammarskjold medal बोलते हैं इसे। भारतीय तटरक्षक बल इंडियन कोस्ट गार्ड का जो पेट्रोल वेसल है, गश्ती पोत यानी पेट्रोल वेसल, जिसका नाम है सजग, ये अजीत डोभाल ने कमीशन करा है, सेवारत करा है। ये कौन सी कंपनी ने बनाया है? तो ये गोवा शिपयार्ड ने बनाया है, राइट। सजग, सुचित, सच, सचेत, सजग, सक्षम, समर्थ, ये सारे कई हैं, ये सारे के सारे जो हैं ये गोवा शिपयार्ड ने बनाए हैं। कौन सा मंत्रालय है जिसने एक त्योहार का आयोजन किया, एक फिल्म उत्सव जिसका नाम है the eclipse and after. The eclipse and after का आयोजन किया था भारत के सूचना प्रसारण मंत्रालय ने, ministry of ministry of information and broadcasting. हमारे शिक्षा मंत्रालय ने कौन सी योजना शुरू करी है जिसमें जो लेखक हैं, नए और उभरते लेखक, नवोदित लेखक, 30 वर्ष से कम उम्र के, उनको प्रशिक्षित किया जाएगा। इसका नाम है युवा, और युवा की फुल फॉर्म है young upcoming and versatile author, यानी युवा। कौन सा राज्य या यूनियन टेरिटरी है जिसने S A S C M scheme योजना शुरू करी है? ये कोविड मृत्यु दर के लिए एक विशेष सहायता योजना है, मतलब कोविड से जो मर रहे हैं उनकी मदद करने के लिए। तो ये जम्मू कश्मीर सरकार ने शुरू करी है S A S C M. इस ये योजना क्या है?
ये योजना ये है कि आ, अगर किसी परिवार में एक ही व्यक्ति था जो कमाने वाला था और उसकी मृत्यु हो गई तो जम्मू कश्मीर की सरकार हज़ार रुपये उसकी पत्नी को देगी हर महीने और हज़ार रुपये उसके घर में जो सबसे बड़ा व्यक्ति है उसे देगी। ठीक है ना? ये योजना है। इतना ही नहीं, अगर उसके बच्चे हैं तो बीस हज़ार रुपये हर साल उसकी स्कूल की पढ़ाई और चालीस हज़ार रुपये हर साल उसकी कॉलेज की पढ़ाई, डिपेंडिंग ऑन कि वो स्कूल में है कि कॉलेज में है, ये भी देगी। तो आंसर है जम्मू एंड कश्मीर। अभी अभी ये किताब किसने लिखी है? Languages of truth. Languages of truth को लिखा है सलमान रश्दी ने। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कोई ये बुक, सलमान।